JK media देखने वाले सभी दर्शकों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है और एक खेलों के माध्यम से अच्छी खबर सांबा जिला के लिए आ, सामने आई है। आपको बताते चलें कि Director Youth Services and Sports Ghazanfar Ali ने अनाउंस कर दिया है कि सांबा जिला में जल्द एक और स्पोर्ट्स स्टेडियम जो वो बनने जा रहा है और उसी के साथ साथ पहला स्विमिंग पूल भी बनने जा रहा है। इसको लेकर उन्होंने ये अनाउंसमेंट कर दी है और आपको बताते चलें कि अगर खेलों की जब हम बात करते हैं तो बच्चों में टैलेंट की कोई कमी नहीं रहती है और टैलेंट बेशुमार है बच्चों में, लेकिन अगर कमी है तो कहीं ना कहीं प्लेटफॉर्म को लेकर कमी आती है कि प्लेटफॉर्म बच्चों को नहीं मिल पाता है। इसी बीच आपको बता दें कि जिस तरह से सांबा के रानी सुचेत सिंह स्टेडियम में एथलेटिक मीट चल रही है और इस एथलेटिक मीट का जब उन्होंने उद्घाटन किया, इनॉग्रेशन किया, तो उसी दौरान Director Youth Services and Sports Ghazanfar Ali ने ये अनाउंस किया कि सांबा जिला में जल्द एक स्पोर्ट्स स्टेडियम जो वो बनने जा रहा है, एक सौगात जो वो मिलने जा रही है सांबा जिला को और उसी के साथ साथ स्विमिंग पूल भी बनने जा रहा है। तो ये एक अच्छी खबर है, इसलिए ये हम खबर अपने चैनल के माध्यम से दिखा रहे हैं ताकि युवा अगर इस खबर को देख रहे हैं तो उनके लिए ये एक अच्छी खबर है, खासतौर पर सांबा जिला के युवाओं के लिए कि जो कहते थे कि हमें प्लेटफॉर्म नहीं मिल पा रहा, हमें कोई सुविधा नहीं मिल पा रही, तो ये एक सौगात जो वो मिलने जा रही है। अगर हम बात करें लैंड को लेकर, यानी ये अनाउंस तो कर दिया गया कि जल्द ये स्टेडियम और स्विमिंग पूल बनने जा रहा है, जिसको लेकर अगर लैंड आइडेंटिफिकेशन की बात करें तो बताया जा रहा है कि लैंड भी आइडेंटिफाई जो है वो जल्द हो जाएगी। और ये भी बताया जा रहा है, हमें सूत्रों के हवाले से जो जानकारी मिली है कि लैंड जो वो डिपार्टमेंट ने देख ली है और जल्द वहां पर काम जो वो शुरू हो सकता हो सकता है। लेकिन इससे पहले अगर आपको बताएं तो सांबा जिला में एकमात्र यही स्पोर्ट्स स्टेडियम है, रानी सुचेत सिंह स्पोर्ट्स स्टेडियम, सांबा का एकमात्र स्टेडियम। यहीं पर जितने भी टूर्नामेंट्स हैं वो यहाँ पर आयोजित की जाती हैं। अभी भी यहाँ पर एथलेटिक मीट जो वो चल रही है। ये तस्वीरें हम आपको सांबा के रानी सुचेत सिंह स्टेडियम से दिखा रहे हैं। लेकिन ये एक बड़ी सौगात जो वो Director Youth Services and Sports Ghazanfar Ali ने दी है कि सांबा जिला में एक नया स्पोर्ट्स स्टेडियम बनने जा रहा है, एक स्विमिंग पूल बनने जा रहा है। ये हो गई एक अच्छी खबर। लेकिन अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर सांबा जिला की बात करें तो सांबा जिला के कई ऐसे दूर दराज के इलाके हैं, यहाँ के बच्चों में काफ़ी टैलेंट है, जो खेलों में काफ़ी ज़्यादा रुचि रखते हैं और वो खेलों के माध्यम से आगे आना चाहते हैं। लेकिन सवाल ये था कि उनको प्लेटफॉर्म नहीं मिल पा रहा था और प्लेटफॉर्म एकमात्र जरिया यही था कि दूर दराज इलाकों के लोग यहाँ, माफ कीजिए, बच्चे जो हैं वो यहाँ इस स्पोर्ट्स स्टेडियम में आते हैं, वो अपना टैलेंट हुनर यहाँ पर दिखाते हैं। और कई बार ये कहा जाता था कि प्रशासन काम कर रहा है, युवाओं में टैलेंट की कोई कमी नहीं है, लेकिन प्लेटफॉर्म की कमी नजर आ रही थी। और अब ये कमी भी दूर होगी जब उन्हें एक स्टेज मिलेगी अपने आप को परफॉर्म करने के लिए, अपना हुनर दिखाने के लिए, चाहे वो आ, हम किसी भी खेल की बात करते हैं।
जब ये स्पोर्ट्स स्टेडियम यहाँ पर बनेगा तो इस स्टेडियम में तो गेम्स होती ही हैं, लेकिन इस स्टेडियम को लेकर भी मैं कुछ बातें आपके सामने रखना चाहता हूँ। देखिए, युवाओं का जोश कितना है खेलों के प्रति, यही चीज़ जो है वो शायद प्रशासन को भी लग रहा था कि नहीं, युवाओं को यहाँ एक स्पोर्ट्स स्टेडियम जो है वो मुहैया करवाना होगा, जिसमें लड़कियों की बात करें, लड़कों की बात करें तो इतना जज्बा है खेलों के प्रति और खेलों के माध्यम से अपना एक फ्यूचर भी सिक्योर करना चाहते हैं, एक प्रोफेशन बनाना चाहते हैं खेलों खेलों के माध्यम से। इसी को इसी को लेकर प्रशासन ये चाहता है कि युवाओं को ऐसी कमी ना लगे कि हमारे सांबा में कोई ऐसी फैसिलिटी नहीं है। उसी को लेकर ये बड़ी अनाउंसमेंट जो है वो की गई है। गजनफर अली जो कि director youth services and sports है Jammu Kashmir यूटी के, वो Samba District में पहुंचे और यहाँ इसी स्पोर्ट्स स्टेडियम पे उन्होंने एक स्टेज से ये ऐलान कर दिया कि जल्द यहाँ स्पोर्ट्स स्टेडियम बनने जा रहा है, यहाँ स्विमिंग पूल बनने जा रहा है। और खेलों का एक दूसरा रूप मैं आपको बताना चाहता हूँ, खेल एक ऐसा जरिया भी है, यहाँ हम युवा, कुछ ऐसी युवा पीढ़ी है जो राह भटक चुकी है और उन्होंने ऐलान करते हुए ये भी कहा कि ड्रग ड्रग्स की जब हम बात करते हैं तो कई ऐसे युवा हैं जो इसमें मुलव्विस होते हुए नजर आ रहे हैं, तो ड्रग्स से दूर रहे बच्चे, इन सारी गंदी चीज़ों से दूर रहे और अपना खेलों की प्रति अपना ध्यान जो है वो लगाएं, खेलों की ओर ध्यान अपना डाइवर्ट करें, पढ़ाई की ओर अपना ध्यान डाइवर्ट करें। तो जिसमें खेल एक ऐसा माध्यम है जिसमें आप अपने आप को फिट और तंदुरुस्त रखते हैं, फिजिकली मेंटली स्ट्रांग रखते हैं और गंदी चीज़ों की तरफ आप नहीं जाते हैं। तो यही एक कारण है कि स्पोर्ट्स के प्रति बढ़ावा जो है वो बच्चे और ज़्यादा जो वो लाएं, स्पोर्ट्स की तरफ ज़्यादा ध्यान तवज्जो दें अपना। उसी को लेकर ये अनाउंसमेंट की गई है कि युवाओं को किसी तरह की कमी पेश ना आए खेलों को लेकर, चाहे हम किसी भी गेम की बात कर लें, क्रिकेट, फुटबॉल, वॉलीबॉल, कबड्डी, खो खो, या जिस तरह से ये एथलेटिक मीट चल रही है, एक एक जोश जो वो युवा में देखने को मिलता है और युवा हर दम तैयार रहते हैं जब गेम्स को लेकर कोई टूर्नामेंट टूर्नामेंट आयोजित की जाती है, उसमें हुनर दिखाते हैं। तो मुझे लगता है कि इससे बेहतरीन सौगात और क्या होगी कि आने वाले दिनों में ये स्टेडियम जो वो बनने जा रहा है सांबा ज़िला में, और जिसको लेकर department of youth services and sports Samba की बात करें तो उनकी तरफ से कहा जा रहा है कि वो लैंड जो वो देख रहे हैं और शायद लैंड देख भी ली, ली गई हो, तो अब देखना यह है कि कितनी जल्दी वहां पर काम शुरू होगा। लेकिन ये बड़े अनाउंसमेंट है सांबा जिला के युवाओं के लिए। अब देखना यह है कि ये जिला के किस इलाके में स्पोर्ट्स स्टेडियम जो वो बनता है, स्विमिंग पूल बनता है, और शायद एक ऐसी जगह होगी जो सबकी रीच में होगी। अगर दूर दराज के इलाकों के बच्चे वहाँ पर खेलने के लिए आते हैं, परफॉर्म करने के लिए आते हैं, तो वो उनकी रीच में हो। इस तरह का प्रावधान जो है वो youth service and sports department जो वो ला रहा है, जिसमें department of youth service and sports Samba की बात करें या जिला प्रशासन सांबा की बात करें, उन्होंने इसको लेकर अपना सीरियसपन दिखाना शुरू कर दिया है। और जब गजनफर अली यहाँ पर आए थे तो उनके साथ साथ डीसी सांबा अनुराधा गुप्ता जी भी थे और उन्होंने भी थैंक्स किया डायरेक्टर का कि उन्होंने ये सौगात जो है वो सांबा ज़िला के बच्चों के लिए दी है, स्पोर्ट्स स्टेडियम और स्विमिंग पूल। और जल्द ही ये स्विमिंग पूल और स्टेडियम जो वो बनकर तैयार होगा और युवाओं को एक और प्लेटफॉर्म मिलेगा ज़िला में अपना हुनर दिखाने के लिए खेलों के माध्यम से। तो खेलों की तरफ ज़्यादा रुचि हो, उसी को लेकर ये फैसिलिटीज़ दी जा रही है। अब मैं इस तरह से बात कर रहा हूँ स्पोर्ट्स स्टेडियम को लेकर, खासतौर पर रानी सुचेत सिंह स्टेडियम को लेकर। यहाँ पर दिक्कत क्या आ रही है कि कोई भी कल्चरल एक्टिविटीज़ या कोई भी इस तरह के प्रोग्राम्स होते हैं तो इसी स्टेडियम में किए जाते हैं। देखिए, अब दिक्कत यह है, एथलेटिक मीट चल रही है, बच्चों ने दौड़ लगानी है या कोई भी गेम यहाँ पर होती है तो यहाँ पर जो ग्राउंड की खस्ता हालत है उसको लेकर मैं बात करूँगा। देखिए, ये ये मैं आज से पहले भी बात करता आया हूँ कि ग्राउंड के अंदर एक तो क्रशर की जो रेत है वो डाली जाती है। अब यहाँ पर ये देखिए, इतने मोटे मोटे कंकर आप देख रहे हैं, तो अगर गेम खेलते खेलते बच्चों को इंजरी हो जाती है तो उसका जिम्मेवार कौन है? यानी कहीं आ, मैं ये आपको दिखाना चाहता हूँ, देखने में काफ़ी सुंदर ये स्टेडियम आपको दिखाई दे रहा होगा। यहाँ आप देख रहे हैं कि काफ़ी खुला मैदान है, यहाँ पवेलियन बना हुआ है, लेकिन अगर ग्राउंड की स्थिति में आपको बताऊं तो देखिए ये सीमेंटेड, आप ये देख सकते हैं, यहाँ पर कोई भी अगर कल्चरल आइटम होती है तो वहाँ पर सीमेंट का इस्तेमाल किया जाता है, बजरी रेत का इस्तेमाल किया जाता है। देखिए ये हालत है। अगर इसी तरह से उस नए ग्राउंड को भी हालत होगी तो मुझे लगता है कि काफ़ी एक रिस्क जो है वो बन जाएगा। इसलिए आ, हम youth services and sports department से ये गुहार लगाएंगे कि कम से कम एक अगर आप अच्छा स्टेडियम लाने जा रहे हैं डिस्ट्रिक्ट सांबा में, जिस तरह से ऐलान किया गया है नया स्पोर्ट्स स्टेडियम, स्विमिंग पूल, लेकिन उससे पहले एकमात्र ये जो स्टेडियम है रानी सुचेत सिंह स्टेडियम, इसकी ओर भी ध्यान दिया जाए। यहाँ पर जो ग्राउंड के बीचों बीच कंकर रेत, जो क्रशर की रेत डाली जाती है, जिसमें बच्चों को खेलने में काफ़ी दिक्कतें आती हैं और कई बार जब बच्चे गिरते हैं तो वो इंजर्ड हो जाते हैं और कारण यही सामने आता है कि रेत उसमें डाली जाती है। हालांकि अगर इस तरह का घा, घास रहता है, इस तरह की मिट्टी रहती है तो फिर कोई रिस्क नहीं रहता, लेकिन जब रेत और बजरी इस तरह की क्रशर की मिट्टी का इस्तेमाल किया जाएगा तो फिर इंजरीज का खतरा रहता है। इसलिए जो सौगात प्रशासनिक अधिकारी देने जा रहे हैं, director youth services and sports ने जो ऐलान किया, यानी स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट की बात करें तो वो एक ज़रूर एक बड़ी सौगात दे रहे हैं। अच्छी खबर है, हम आपको लगातार शुरुआती दौर से बता रहे हैं, लेकिन इन बिटवीन इस स्टेडियम की ओर भी ध्यान दिया जाए ताकि बच्चे पूरी तरह से सिक्योर होकर अपनी गेम्स को कंटिन्यू करें, गे, गेम्स खेलें। और यही आज की युवा पीढ़ी की बात करें तो हर कोई चाहती है कि खेलों के माध्यम से वो आगे बढ़े, खेलों के माध्यम से वो अपना फ्यूचर सिक्योर करे और गंदी चीज़ों से, ड्रग्स वगैरह, ये जो नशे की चीज़ें, इससे दूर रहे और यहाँ पर ध्यान डाइवर्ट करे ताकि वो अपना फ्यूचर सिक्योर कर पाए। और कहीं ना कहीं आज के युवा यही चाहते हैं अपने आप को फिजिकली मेंटली स्ट्रांग रखना।
तो ये एक बड़ी चीज़ है और बड़ी सौगात सांबा के युवाओं को मिलने जा रही है। एक और नया स्पोर्ट्स स्टेडियम और उसी के साथ साथ स्विमिंग पूल। अब देखना यह है कि कितनी जल्दी ये स्विमिंग पूल और स्पोर्ट्स स्टेडियम तैयार होता है, जिसको लेकर अनाउंसमेंट की है डायरेक्टर ने कि जल्द ये सौगात मिलेगी, जल्द ये स्टेडियम और स्विमिंग पूल बनने जा रहा है सांबा जिला में, जिसको लेकर लैंड भी आइडेंटिफाई करना शुरू कर दिया है जिला प्रशासन सांबा ने। उम्मीद यही करेंगे कि जो भी स्पोर्ट्स स्टेडियम बनेगा एक अच्छी तरह से बनेगा, वहाँ पर इस तरह की रेत बजरी का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, ग्राउंड के बीचों बीच घास काफ़ी मात्रा में हो और मिट्टी होनी चाहिए। इस तरह की जो सीमेंटेड जो आप यूज़ कर रहे हैं वो ना हो, अपने फ़ायदे के लिए बच्चों की लाइफ के साथ रिस्क जो है वो ना ले, ताकि बच्चे अगर गेम्स खेल रहे हैं तो वो इंजर्ड ना हो इस तरह की रेत बजरी में गिरकर। लेकिन ये चीज़ें हैं जिसके ऊपर प्रशासन ने काम करना है, लेकिन बड़ी सौगात जिसका हम वेलकम कर रहे हैं, सांबा जिला के युवा वेलकम कर रहे हैं कि चलिए एक और प्लेटफॉर्म हमें मिलने जा रहा है। फिलहाल के लिए कैमरामैन राहुल के साथ ऋषि खजूरिया, JK Media के लिए।